देखिए, बिहार दरोगा प्री के एग्जाम में सिर्फ 55 डेज रह गए हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ बिहार दरोगा 2021 के प्री एग्जाम का। Exam Date आप सभी जान रहे होंगे 26 ऑफ दिसंबर को शेड्यूल्ड है, 26 दिसंबर को होने वाला है। तो उस हिसाब से अगर देखें तो बस हमारे पास 55 डेज का टाइम अब बच जा रहा है। अब इस 55 दिन में हम क्या करें, तो यहाँ पे मैं तीन इंपॉर्टेंट ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा। जी हाँ, ट्रिक्स मैं बताने जा रहा हूँ कि अगर आपने अगर तैयारी नहीं स्टार्ट की है या आप इस तैयारी कर रहे हो और तैयारी कर रहे हो बट फिर भी आपका नंबर अच्छा नहीं आ रहा है, नंबर अच्छा मतलब कि जैसे पचपन छप्पन आ रहा है, अंठावन आ रहा है, तो इसको आप कैसे बूस्ट कर सकते हो। देखिए, दस से बारह नंबर का खेल है। अगर आपका पचपन छप्पन आ रहा है तो ये जो है अगर आप छियासठ अड़सठ तक ले जाते हो तो ये बिल्कुल आपके लिए एक डिसाइडर हो जाएगा और आपको बिल्कुल बॉर्डर पर खड़ा कर देगा, जहाँ से बिल्कुल आप रिजल्ट गेन कर सकते हो। ठीक है, मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, ये बिल्कुल डिसाइडर रहेगा। तो तीन ट्रिक मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा, आखिरी तक देखिए और नए लोग चैनल सब्सक्राइब कीजिए। हे एवरीबॉडी, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Mission Competition. तो तीन ट्रिक्स के बारे में जो आज बात करूंगा बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक्स है। देखिए, ये तीनों ट्रिक अगर आप फॉलो कर लेंगे ना, ये तीन ट्रिक अगर आपको फॉलो कर लेंगे तो ये तीनों ट्रिक आपको दिलाएगी आपकी पहली सफलता। अगर आप पहले सफल हैं तो आपको ये करने की जरूरत नहीं है, आपको पता है, आपको वो पहले से पता है कि वो सीक्रेट क्या है एग्जाम क्रैक करने का। तो वैसे बच्चों के लिए तो मैं यहाँ पे कुछ सजेशन को नहीं देना चाहूँगा, मैं बस यही बोलूँगा वो जैसे पढ़ रहे हैं वो पढ़िए। लेकिन जो नए लोग हैं, जो नए हैं, जिनका अभी सेट लगा रहे हैं, सेट में कितना आ रहा है, 55 मार्क्स आ रहा है या 56, 57 ऐसे कुछ आ रहा है। मतलब बोलते हैं ना 55 से लेके आ, ये अंठावन उनसठ तक घूम रहे हैं। तो ऐसे लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो होगा। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, बहुत हेल्पफुल होगा, बहुत ज़्यादा जो है ना आपको ये हेल्प करने वाला है। ठीक है, तो मैं बस यही बोलूँगा कि आप लोग इसको आखिरी तक देखिए। तो सबसे पहला ट्रिक की जो हम बात करते हैं वो है देखिए स्टैटिक जीके। आप सभी जानते हो इस एग्जाम में स्टैटिक जीके का काफ़ी इंपॉर्टेंस है, बहुत आता है स्टैटिक जीके। अब आप बोलोगे सर स्टैटिक जीके होता क्या है, पहले ये समझ लो। देखो, स्टैटिक जीके वैसे क्वेश्चन को बोलते हैं जो बिल्कुल फैक्चुअल होता है। अब अगर मैं बात बात करूं एज एग्जांपल कि भाई पाटलिपुत्रा को किसने बताया, ठीक है, तो ये उदयन ने बसाया, तो ये बिल्कुल फैक्चुअल है, ये एक स्टैटिक जीके आ जाएगा। देखो हिस्ट्री का क्वेश्चन है लेकिन ये बिल्कुल फैक्चुअल है। ऐसे ही क्वेश्चन आते रहते हैं हमारे इस दरोगा के एग्जाम में। दरोगा के एग्जाम में कॉन्सेप्ट से मतलब नहीं होता है, बिल्कुल आपको टू the point एकदम सटीक आंसर याद करके रट के रखना है और वहीं आ जाएगा। तो दरोगा के एग्जाम में कॉन्सेप्ट से कोई मतलब नहीं है, हम यहाँ बीपीएससी नहीं दे रहे हैं। पहले एकदम माइंड क्लियर कर लो कि हम यहाँ बीपीएससी नहीं दे रहे हैं। बीपीएससी में हमें बिल्कुल फैक्ट के साथ साथ कॉन्सेप्ट की भी जरूरत है, लेकिन यहाँ पे आपको फैक्ट की जरूरत बहुत कम पड़ती है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ नहीं पड़ती है, बहुत कम पड़ती है, ठीक है। और फैक्ट अगर आपके पास है तो बहुत बढ़िया बात है, आप इसको डेफिनेटली आसानी से कर जाओगे। लेकिन वैसे बच्चे जिनके पास फैक्ट नहीं है, वो सिर्फ लूसेंट पढ़ रहे हैं, क्राउन पढ़ रहे हैं, उसके बावजूद भी उनका पचपन छप्पन नंबर आ रहा है। बूस्ट कैसे होगा, इस पे बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो ट्रिक है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट, ये सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक है और मैं इसको सबसे पहले ही बता रहा हूं, समझ जाओ। देखो स्टैटिक जीके, ठीक है, स्टैटिक जीके। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है ये। इसको हम लोग कैसे करेंगे, देखिए आपने मेरे चैनल पे भी, अभी हमारे चैनल पे भी वॉल्यूम वन एडुटीरिया का practice set, volume two Edu Teria practice set, volume one two और थ्री प्लेटफॉर्म का प्रैक्टिस सेट करवाया जा चुका है, ठीक है। अब देखिए मैं बताता हूँ, देखिए एडुटीरिया का जो हुआ था वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू दोनों में मिला के पंद्रह प्लस पंद्रह, ठीक है, एडुटीरिया का हो गया तीस प्रैक्टिस सेट, ठीक है, तीस प्रैक्टिस सेट एडुटीरिया ने दे रखा है, आपने करा होगा, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अगर आप वॉल्यूम थ्री अगर प्लेटफॉर्म को उठा लेते हो उसमें अकेला तीस प्रैक्टिस सेट है। वॉल्यूम टू अगर उसमें उठा लो उसमें लगभग अट्ठाईस या तीस उसमें भी प्रैक्टिस सेट है, ठीक है। अगर चलो हम सिर्फ ये चार बुक को ही टोटल करते हैं, तीस, तीस साठ, तीस नब्बे, ठीक है, नाइन्टी, नाइन्टी सेट्स मिल जाते हैं आपको दरोगा के एग्जाम के लिए, नब्बे। अगर इससे ज़्यादा किसी के पास और प्रैक्टिस सेट है, रहमान सर वगैरह या और भी किसी दूसरे पब्लिकेशन का है, बहुत अच्छी बात है। इसमें आपको करना क्या, अब आप बोलोगे सर आप कौन सा नया चीज़ बता रहे हो, प्रैक्टिस सेट लगाने के लिए बोल रहे हो। नहीं, मैं प्रैक्टिस सेट लगाने नहीं बोल रहा हूँ, आपको प्रैक्टिस सेट अभी लगाना भी नहीं है। आपको ये पूरे महीने, जी हाँ, ये पूरे नवंबर का महीना में आपको क्या करना है मैं वो बता रहा हूँ। बस इतना कर जाओ, आपका एग्जाम बहुत बेहतरीन आपका बूस्ट कर देगा ये नंबर, ठीक है। देखो नब्बे प्रैक्टिस सेट, नब्बे प्रैक्टिस सेट का मतलब नौ हज़ार MCQs। Yes my friend, nine thousand MCQs बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आंकड़ा बहुत छोटा सा लग रहा है लेकिन क्या इंपैक्ट डालेगा मैं बता रहा हूँ। देखिए इसको करना क्या है मैं आपको सिंपली दिखाता हूँ। देखिए जैसे ये हमारे पास है, देखो यहाँ पे वॉल्यूम टू है, ये एडुटीरिया का बुक, ठीक है, वॉल्यूम टू। अब जैसे मान लो इसमें आप पहला वाला प्रैक्टिस सेट खोलो, ठीक है, पहला वाला आप मान लो प्रैक्टिस सेट आपने खोला, ठीक है, ये पहला प्रैक्टिस सेट आप खोलो। इसमें आपको क्या करना है, इसमें थॉरली पीछे से आंसर देखो, सब में टिक लगा लो, और आपने बनाया हुआ बहुत अच्छी बात है, लेकिन थॉरली पीछे से आंसर देखो, सब में टिक मार जाओ, ठीक है, किसका कौन सा करेक्ट आंसर है सब में आप टिक मार जाइए, उसको आप थॉरली पढ़ते जाइए। और इसको एक बार नहीं पढ़ना है, इसको दो से तीन बार रिवीजन कर जाना है। अगर आप ये 9000 क्वेश्चन, कोई बड़ी बात नहीं है, एक महीने के अंदर में ये 9000 एमसीक्यूज आप दो से तीन बार पढ़ के रिवीजन कर जाओगे। यहाँ से आपके डेफिनेटली, डेफिनेटली मैं बता रहा हूँ, इन 9000 में से 30 स्टैटिक जीके आपको ऐसे ही लड़ जाने हैं, ऐसे ही लड़ जाने हैं, ठीक है। यहाँ मैं वैसे लोगों को बोल रहा हूँ जिनको मतलब नहीं रास्ता दिख रहा है कैसे नंबर बूस्ट करें, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि प्रैक्टिस सेट है, इसमें प्रैक्टिस सेट में ऑलरेडी सिलेक्टेड क्वेश्चन दिए जाते हैं और इस सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन को आप अच्छे से अगर चार्ट जाओगे बहुत आपको काम करने वाला है। तो ये पहला ट्रिक था। आप बिल्कुल ये नाइन थाउजेंड एमसीक्यूज है, यहाँ पे आपको प्रैक्टिस सेट नहीं लगाना है, सबका पीछे से आंसर देखिए, टिक लगाते जाइए करेक्ट आंसर कौन सा है, और सबको थॉरली पढ़ते जाइए अच्छे से। जो नहीं आ रहा है उसको हाईलाइटर लीजिए, पिंक रेड ऑरेंज कोई भी, ठीक है, उसको हाईलाइट कर लीजिए। जो नहीं आ रहा उसको हाईलाइट कर लीजिए, जो आ रहा है उसको छोड़ दीजिए, थोड़ली पढ़ते जाइए। नेक्स्ट टाइम में आपको करना क्या है, जो हाईलाइटेड क्वेश्चन है उसको पढ़ते हुए चला जाना है, टाइम बचाना है, स्मार्ट वर्क करना है, जबरदस्ती का वर्क नहीं करना है, स्मार्ट वर्क करना है। तो ये स्मार्ट तरीका है, ये आप एक चीज़ फॉलो कर सकते हो। दूसरा देखिए, हमारा दूसरा जो इंपॉर्टेंट पोर्शन है क्या है, तो वो करेंट अफेयर्स का पोर्शन है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पच्चीस से छब्बीस क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है, पच्चीस से छब्बीस क्वेश्चन।
करंट अफेयर्स के लिए क्या करें? देखिए करंट अफेयर्स के लिए आप, मैं यही बोलूँगा कि देखिए एडुटीरिया का दो ठो मैगजीन अभी आया हुआ, अभी करेंटली ईयरली मैगजीन चल रहा है, दूसरा हाफ ईयरली भी आया हुआ था। इन दोनों का पीछे हाफ ईयरली में अप्रॉक्सीमेटली दस से बारह सेट उसमें दिया हुआ है, ठीक है, दस से बारह सेट उसमें दिया हुआ है और लगभग अभी वाला में अट्ठारह प्रैक्टिस सेट दिया हुआ है, पीछे पचास पचास क्वेश्चन का। इन सब का एमसीक्यू आप अच्छे से कर जाइए, चार से पाँच बार इसको रिवीजन लगाइए, चार से पाँच बार। और अगर आप इसके साथ साथ अगर स्पीडी कर सकते हैं, देखिए आपको कहीं और कुछ नहीं देखना है, आपको कोई वन लाइनर वन लाइनर नहीं पढ़ना है, आपको सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू करते जाना है। एमसीक्यू सिर्फ, देखिए अभी लास्ट टाइम में नंबर बूस्ट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको एमसीक्यू लगाना पड़ेगा। मैं यही बता रहा हूँ, मैं आपको यहाँ कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं देने आया हूँ, बस आपके पास जो मटेरियल है उसी में से आप बेस्ट कैसे निकाल सकते हो मैं ये बता रहा हूँ। तो आप एमसीक्यू लगाइए। पहला वाला जो हाफ जो हाफ ईयरली था उसको रिटायर नहीं कर देना, उसको भी पढ़ना है और ये नया वाले को भी पढ़ना है, ईयरली वाले को भी पढ़ना है। दोनों में जो एमसीक्यूज दिए हुए हैं उसमें लगभग 900 के I think उसमें 600 या 700 व्हाटएवर जो भी मेरे को ध्यान नहीं आ रहा है, इतने एमसीक्यूज हैं और इसमें 900 के आसपास इसमें एमसीक्यूज हैं। तो ये लगभग आपके पंद्रह सोलह सौ एमसीक्यूज हो जाते हैं सिर्फ करंट अफेयर्स के, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और अगर आप एडुटीरिया का ऊपर अगर जुलाई वाला है ना करंट अफेयर्स, उसको कर जाइए, क्योंकि देखिए पिछले साल का बहुत इंपॉर्टेंट है, पिछले साल का जो है ना, ये देखिए अगस्त के आसपास से जो है ना, अगस्त के आसपास से ये करंट अफेयर्स पिछले साल 2020 का जो है ना ये पूछ सकता है, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एकदम दो अगस्त सितंबर से पिछले साल का आप देखना स्टार्ट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप करंट अफेयर्स ऐसे कर सकते हैं। इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कौन सा? देखिए साइंस, ठीक है, साइंस ये अकेले 15 से 18 क्वेश्चन का वेटेज रखता है, इवन 20 प्लस भी चला जाता है, ठीक है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए ये तीन सब्जेक्ट जो है, मतलब करंट अफेयर्स, साइंस और स्टैटिक तो है ही, स्टैटिक में सब कुछ इंक्लूड हो जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बोलिएगा सर साइंस कैसे करें? अरे भाई अभी तीन नौ हज़ार एम सी क्यू कर रहे हैं ना स्टैटिक वाला, उसमें साइंस भी मिलेगा। तो साइंस में आपको करना क्या है, फिर से वही मैं बोलूँगा, देखिए हाईलाइट करते जाइए, जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, जो आ रहा है उसको पढ़ते हुए चले जाइए, बस टिक लगा लीजिए, ठीक है। हाईलाइट वाला को आपको दो से तीन बार चार बार पढ़ जाना है। हाईलाइट वाला क्वेश्चन, खास करके हाईलाइट वाला वैसा क्वेश्चन है जो आपको बिल्कुल नहीं आ रहा है या जो आपको तकलीफ पहुंचा रहा है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा बार रिवीजन करिए। जी हाँ, हाईलाइट करिए, रिवीजन करिए, हाईलाइट करिए, रिवीजन करिए, that's the key. यही आपके पास वो चाबी है जो एग्जाम क्रैक करवाएगा। तो ये तीनों चीज़ मैंने आपको बताया और साइंस में मिल जाएगा। इसके अलावा साइंस आपको करना क्या है, देखिए स्पीडी का वन लाइनर जो है ना, स्पीडी वन लाइनर अभी से बिल्कुल पढ़ना स्टार्ट कीजिए। पचपन दिन में इसको चार्ज जाइए, बिल्कुल पतली सी किताब रहती है स्पीडी की वन लाइनर, ठीक है। उसको अगर आप पढ़ते हैं स्पीडी वन लाइनर को, बिल्कुल एग्जाम निकलेगा, वहां से क्वेश्चन आता ही आता है, डेफिनेटली आता है, आप उसको कर जाइए। तो ये तीन पोर्शन ऐसे जो मैंने बताया, आप इस तीन पोर्शन को बिल्कुल ऐसे करते हैं, आप इन तीन तरीकों से करते हैं, डेफिनेटली आपका एग्जाम निकलेगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए और नए लोग चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा शेयर करिए। Best of luck.